फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Vandana Rai Home Maker में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आप लोगों की रिक्वेस्ट पर आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी एक साड़ी से गाउन की कटिंग की पूरी वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस साड़ी से मैं गाउन की कटिंग कैसे करती हूँ। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये मेरी एक साड़ी है, ये इसका कपड़ा कॉटन का है, इसमें मिक्स कॉटन टाइप लग रहा है और ये साड़ी मेरे को पसंद नहीं थी, तो आज मैं इस साड़ी से गाउन आप लोगों के साथ गाउन की कटिंग शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि साड़ी के ऊपर ये जो बॉर्डर दिया हुआ है, ये बॉर्डर दोनों तरफ से मैं पहले कट करके पूरी साड़ी का बॉर्डर निकाल दूंगी। और बॉर्डर कट करते समय एक बात का ख्याल रखेंगे कि लगभग एक इंच का मार्जिन लेते हुए हम बॉर्डर को कट करेंगे, क्योंकि इस बॉर्डर की मैं फ्रिल बनाकर अपने गाउन पर अटैच करूंगी। तो फिर चलिए बॉर्डर को कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये साड़ी मेरी, ये दोनों तरफ से ये जो बॉर्डर था, ये पूरा बॉर्डर पूरी साड़ी से मैंने कट करके निकाल दिया है। और अब जो है ये आंचल बच गया है। आंचल के आगे भी जहाँ बॉर्डर था वो पूरा बॉर्डर, ये बॉर्डर है दोनों तरफ का, आप देख सकते हैं, ये मैंने कट कर लिया है। और अब इस आंचल वाले पार्ट को भी मैं कट करके अलग कर दूंगी। तो मैं इस आंचल को भी यहाँ से कट कर दे रही हूँ। फ्रेंड्स, ये आंचल वाला पार्ट भी ये कट करके मैंने साड़ी में से अलग कर दिया है। और अब ये साड़ी मेरी इतनी पतली बच गई है और ये पूरी लंबी है साड़ी। तो इस साड़ी में से हम कलियां कट कर लेंगे और इस आंचल का हम ऊपर का बॉडी पार्ट बनाएंगे। तो पहले जो है हम इस आंचल से बॉडी का पार्ट बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये जो आंचल की मैंने कटिंग की थी, अब इस आंचल से मैं बॉडी पार्ट बनाऊंगी। तो इसको मैं सबसे पहले ऐसे फोल्ड कर लूँगी। तो इसको पहले ऐसे मैंने फोल्ड किया, उसके बाद फिर इसको मैं ऐसे डबल फोल्ड कर दूंगी। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये जॉइंट वाला पार्ट ये ऊपर की तरफ है और इधर भी ये जॉइंट वाला पार्ट है और इधर ये खुला वाला पार्ट है। वन टू थ्री फोर, ये फोर तक कपड़ा है। और ये कपड़ा जो है मैंने इस टाइप से एक बार और फिर ये दो बार फोल्ड कर लिया है। और अब मैं इस नापूंगी कि ये कितना लंबा और चौड़ा है। तो इस कपड़े की लंबाई लगभग सोलह इंच है, तो इसकी लंबाई हम पूरी रख लेंगे। और इसकी चौड़ाई फ्रेंड्स, चौड़ाई लेने के लिए हमको जो है थर्टी एट इंच का चेस्ट का ये गाउन बनाना है तो इंची टेप में हम 38 का निशान देखेंगे और फिर ये दूसरा सिरा उसके ऊपर रखेंगे और ये एक बार और फिर ये दो बार, ये दो बार हो गया। तो आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर, तो ये चेस्ट का चौथा भाग निकल कर आ गया। तो इसका चेस्ट का चौथा भाग लेते हैं, इसकी चौड़ाई, तो ये चेस्ट का चौथा भाग हो गया। इसमें जो है हम लगभग दो इंच मार्जिन रख लेते हैं। तो ये मेरा लगभग एक इंच कपड़ा ज़्यादा है, तो अगर हम चाहें तो एक इंच कपड़ा काट सकते हैं, लेकिन मैं इसको कट नहीं करूँगी क्योंकि मार्जिन जितना ज़्यादा होगा वो हम अंदर दबाकर सिल देंगे और अगर हमको बाद में ज़रूरत पड़े तो हम इसको लूज़ भी कर सकते हैं। और मेरे को इसमें लाइनिंग भी अटैच करनी है तो उसमें भी काफ़ी कपड़ा जाता है, तो मैं इसकी पूरी चौड़ाई रख ले रही हूँ। तो इसकी चौड़ाई लगभग 12 इंच है। तो फ्रेंड्स अब हम इसमें ड्राफ्ट बनाएंगे। तो यहाँ इस जॉइंट वाले पार्ट से यहाँ से हम जो है सवा तीन इंच पर एक निशान मार्क कर लेंगे और उसके बाद एक दूसरा निशान साढ़े छः इंच पर यहाँ पर हम लगा लेंगे। और फिर इसके बाद इस किनारे से यहाँ से ये जो है सात इंच पर हम एक निशान लगाएंगे। और इसके बाद यहाँ से हमें गले का गहराई लेना होता है, तो आगे के पार्ट में हम सात इंच लंबा ये गहरा गला रखेंगे और अगर हम चाहें तो साढ़े सात या आठ इंच भी रख सकते हैं, बट मैंने सात इंच पर निशान लगा लिया है। और अब इस निशान से मैं एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी। तो ये मैंने लाइन ड्रॉ कर ली है और इस निशान से मैं इस लाइन को मिला दूँगी। तो ये आप देख सकते हैं कि ये लाइन मैंने मिला दी है और ये एक बॉक्स टाइप बन गया है। उसी प्रकार से यहाँ से भी मैं एक लाइन ड्रॉ करूँगी। ये जो मैंने निशान साढ़े छः इंच पर लगाया था तो इसको भी मैं ऐसे लाइन से मिला लेती हूँ और ये सात इंच वाले निशान को भी मैं इस लाइन से ऐसे मिला दूँगी। तो ये दो बॉक्स हमारे बनकर तैयार हो जाते हैं। फिर इसमें हम यहाँ लगभग एक इंच का ये तिरछाई दे देते हैं और फिर इसको ऐसे हम इसको गोलाई कर लेते हैं। तो ये मैंने कर लिया है और यहाँ पर ये गले पर भी हम चाहें तो एक इंच तिरछाई देकर ऐसे हम गोलाई कर सकते हैं। तो ये हमारा गोल गला बनकर आ जाएगा। और अगर हम इसमें कोई डिज़ाइन देना चाहें तो इसमें हम एक डिज़ाइन भी दे सकते हैं। इस लाइन पर फ्रेंड्स हम यहाँ पर इसको लगभग यहाँ से नापेंगे और ये जो ये दो से थोड़ा सा कम है, डेढ़ इंच से थोड़ा ज़्यादा, पौने दो इंच पर हम एक मार्क कर लेंगे। और फिर इसके बाद इस पॉइंट से हम इसको ऐसे ऐसे मिला देंगे और फिर यहाँ से भी ऐसे गोलाई करते हुए हम इसको ऐसे मिला देंगे और आधे इंच का यहाँ पर हम शोल्डर डाउन कर लेंगे और जिससे हमारा कंधा लटके ना। और अब इस निशान पर हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मुड्ढे की कटिंग और ये इसकी शोल्डर की कटिंग, ये दोनों कटिंग मैंने कर ली है। और ये आगे के गले की कटिंग मैं एक तह कपड़ा इसको अलग कर लूँगी क्योंकि पीछे का गला जो है मैं बड़ा बनाऊँगी। तो इसको इस टाइप से खोल कर ये दोनों पार्ट ऐसे अलग कर लेंगे और उसके बाद एक कपड़ा इसको ऐसे निकाल देंगे। और इस वाले में ये मेरा फ्रंट वाला पार्ट है, ये जो निशान मैंने ड्रॉ किया था इस पर मैं कटिंग कर दूंगी। तो ये कटिंग मेरी हो गई है और आप लोग देख सकते हैं कि ये कितना प्यारा गला जो है बनकर आ गया है। और इसी साइज़ का हम लाइनिंग भी कट कर लेंगे और उसको स्टिचिंग करके फिर हम पलट देंगे। और अब हम पीछे के गले की कटिंग करेंगे। तो इस पार्ट में हम हमको जितना भी गहराई लेनी है अपने गले की, तो ये जो निशान मैंने लगाया था यहीं से हमको गले की गहराई मेरे को जैसे आठ इंच रखनी है, नौ इंच भी हम रख सकते हैं। जितना भी डीप गला हमको पहनना हो उतना हम इस पे ऐसे निशान लगा लेंगे। और उसके बाद इस निशान को एक सीधी लाइन के द्वारा हम ऐसे मिला देंगे, जैसे हमने आगे वाले पार्ट में किया था, सेम उसी टाइप से। और ये आप देख सकते हैं कि ये एक बॉक्स टाइप बन गया है। और फिर यहाँ से लगभग एक इंच की तिरछाई लेते हुए फिर हम इसको इस टाइप से गोलाई कर देंगे और ये पीछे का गोल गला यहाँ से कट कर देंगे तो गला पीछे का बन जाएगा। ये कटिंग मैंने कर दी है और आप देख सकते हैं कि ये गला कितना प्यारा पीछे का हो गया है। और हमको और डीप अगर गला चाहिए तो इसकी और गहराई हम लेकर कटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये पार्ट जो है हमारा आगे वाला पार्ट है और अगर हम इसमें चाहें तो यहाँ पर प्लेट्स लगा सकते हैं जिससे बहुत अच्छी फिटिंग आती है। तो प्लेट्स लगाने के लिए यहाँ से हमको साढ़े चार इंच पर एक मार्क करना होगा, जैसे ये मैंने लगा लिया है। उसके बाद इसको जो है हम ऐसे लाइन खींचकर प्लेट लगा सकते हैं। ये हमारी पाँच इंच लंबी है ये प्लेट, तो अगर हम चाहें तो सिर्फ यहाँ प्लेट लगा दें और अगर चाहें हमको प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बनाना है तो इसी मार्क को हम ऊपर की तरफ ले जाके ऐसे गोलाई करते हुए ये, ये जो मुड्ढे की कटिंग मैंने की थी इसी में मिला देंगे और फिर इसको कट कर देंगे। तो ये हमारा थोड़ा सा डिज़ाइनर ब्लाउज़ ऊपर का बॉडी पार्ट बन जाएगा और ये पहनने में भी बहुत अच्छा लुक लाता है। तो मैं इसकी भी कटिंग ऐसे कर ले रही हूँ। तो मैंने इसकी कटिंग कर दी है। तो ये कटिंग के बाद इस टाइप से ऐसे आ गया है। और अब जो है इसमें हम इसी साइज़ की लाइनिंग कट करके इसको सिलकर पलट देंगे और उसके बाद इसको हम ऐसे ही जॉइंट करेंगे, जिससे ये बहुत अच्छी फिटिंग आएगी और पहनने में भी बहुत प्यारा लगेगा। फ्रेंड्स, ये मेरे ऊपर के बॉडी पार्ट की कटिंग हो गई है। ये नीचे का उल्टा वाला पार्ट है, ये दोनों, और ये सीधा पार्ट, ये सीधा पार्ट है। तो ये आप देख सकते हैं, ये इस टाइप से कटिंग के बाद आएगा और फिर हम इसमें लाइनिंग की कटिंग करके भी सिलने का तरीका आपको बताएंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे ऊपर की बॉडी पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है और अब जो है हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो स्लीव्स की कटिंग करने के लिए ये जो हमारा, ये जो मुड्ढे की गहराई है, ये गोलाई है, इसको हम इंची टेप से ऐसे नाप लेंगे कि ये कितना आ रहा है। तो ये साढ़े बारह इंच आ रहा है। तो साढ़े बारह इंच चौड़ाई का डबल कपड़ा लेकर हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये कपड़ा जो है ये साढ़े बारह इंच है और ये डबल कपड़ा है। आप देख सकते हैं ये कपड़ा इस टाइप से मैंने लिया है। उसी साड़ी में से मैंने इस कपड़े की कटिंग कर ली है। इसको मैंने एक बार ऐसे मोड़ा और फिर दोबारा ऐसे मोड़ा। तो ये जो है वन टू थ्री फोर, ये फोर तक कपड़ा हो गया है। और इधर जो है ये ज्वाइंट है, इधर से खुला है और इधर भी ये ज्वाइंट वाला पार्ट है। और इसकी चौड़ाई आप देख सकते हैं साढ़े बारह इंच है। इसमें मैं स्लीव्स की कटिंग करूंगी और इसमें दो स्लीव्स की कटिंग होगी। और स्लीव्स की लंबाई हमको जितनी भी रखनी है, ये कपड़े की लंबाई हम उतनी ले सकते हैं। फ़िलहाल मैंने सोलह इंच लंबाई इसकी ली है और मैं सोलह इंच लंबी स्लीव्स अपनी रखूँगी। तो इसको जो है कटिंग करने के लिए इधर खुली वाली पार्ट से हम लोग जो है साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगा लेंगे।
और फिर इस निशान को इस कॉर्नर से हम ऐसे स्केल की मदद से ऐसे मिला लेंगे। ये आप देख सकते हैं, इसको मैं ऐसे कॉर्नर से मिला दूंगी और फिर हम इसको नापेंगे कि ये कितना है। तो इसकी लंबाई तेरह इंच है, तो साढ़े इसकी इसको हम हाफ कर लेते हैं। तो हाफ करने के लिए अगर हम चाहें तो इंची टेप को यहाँ पे ऐसे रख के ऐसे यहाँ पे थोड़ा सा बेंड कर देंगे तो हमको पता चल जाएगा कि यहीं पर ये इसका हाफ है। वैसे तेरह का हाफ साढ़े छः इंच हुआ, तो साढ़े छः इंच पर मैंने एक मार्क कर लिया है। उसके बाद हम इसको यहाँ से ऐसे गोलाई देंगे और फिर इसी मार्क से फिर नीचे की तरफ थोड़ी सी गोलाई देते हुए इस टाइप से हम स्लीव्स का मार्क लगा लेंगे। और फिर अगर हम चाहें तो यहाँ पर अपनी स्लीव्स की गोलाई हमें जितनी भी रखनी है रखकर हम ये कटिंग कर सकते हैं। बट मैं इसमें इलास्टिक लगाऊंगी जिससे यहाँ पे ऐसे फ्रिल टाइप बन जाए, तो इसलिए मैं इसकी कटिंग नहीं करूँगी और फ़िलहाल मैं इसकी कटिंग कर ले रही हूँ। तो ये कटिंग मैंने कर दी है और ये मेरा कट कर अलग हो गया है। उसके बाद आगे के पार्ट में हमको थोड़ी गहरी कटिंग करनी रहती है जिससे हमारी फिटिंग बहुत अच्छी आए। तो हल्का सा लगभग आधे इंच का ऐसे निशान लगाते हुए हम इसको सिर्फ ये वन टू टू पार्ट पकड़कर कटिंग करेंगे और ये दो पार्ट छोड़ देंगे क्योंकि ये पीछे की तरफ चला जाएगा। और अगर हम चाहें तो ये बीच का यहाँ पर एक कट मार्क लगा सकते हैं जिससे हमें पता चले ये मिडिल पॉइंट है। और ये लगभग आधे इंच की हम इसमें थोड़ी सी गहराई करके इसको आगे वाले पार्ट में कर लेंगे। तो बस इतना सा हमको कटिंग करना है। और ये वाला पार्ट जो है ये हमारा ऊपर की तरफ आएगा और ये बड़ा वाला पार्ट नीचे की तरफ आएगा। तो अगर हम चाहें तो यहाँ पर मार्क लगा सकते हैं कि ये हमको आगे की तरफ ज्वाइंट करना है। तो फ्रेंड्स, स्लीव्स की कटिंग हो गई है और अब हम घेर की कटिंग कर लेते हैं। ये साड़ी जो है इतनी मेरी बच गई है। इसका ऊपर का बॉडी पार्ट बनाने के बाद और स्लीव्स की कटिंग करने के बाद ये साड़ी आप देख सकते हैं, ये ये पूरी डबल तह मैंने इसको ऐसे बिछा लिया है और इतनी साड़ी मेरी बची है। तो जितनी भी साड़ी आपकी बचती है उतने में आप इसका घेर बना सकती हैं। तो मैं इसका कली वाला घेर बनाऊंगी, तो मैं इसको एक फोल्ड और कर लेती हूँ। मैंने अपनी पुरानी वीडियो में भी कलीदार लहंगे की कटिंग आप लोगों के साथ शेयर की थी। इसका कटिंग का तरीका सेम वैसे ही है। तो आप देख सकते हैं ये वन टू थ्री फोर, ये फोर तह कपड़ा हो गया है। इस साड़ी को मैंने ऐसे फोर तह इसको फोल्ड कर लिया है और अब जो है हम इसमें निशान लगाएंगे। तो इसका कलियों का चौड़ाई हम अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं, जितनी चौड़ी चाहें उतनी चौड़ी और पतली कली हम कटिंग कर सकते हैं, जितना भी मेरे को मतलब अच्छा लगे। तो मैं इसमें नीचे छः इंच और ऊपर की तरफ तीन इंच पतली कली बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स, इसका सेम तरीका वैसे ही है जैसे मैंने छः इंच पर एक निशान यहाँ लगा लिया, उसके बाद फिर तीन इंच पर मैं एक निशान लगाऊंगी और फिर दूसरा निशान छः इंच पर और उसके बाद फिर एक निशान तीन इंच पर। तो इसी टाइप से एक बार छः इंच पर और फिर दूसरी बार तीन इंच पर ऐसे निशान हम लगाते जाएंगे। और अगर हम चाहें तो पतली कली भी कर सकते हैं, ये हमारी इच्छा पे डिपेंड करता है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो है छः इंच पर और तीन इंच पर मैंने ये निशान लगा दिए। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने छः इंच पर निशान लगाया था, तो इसकी अपोजिट साइड, इसकी दूसरी तरफ मैं तीन इंच पर निशान लगाऊंगी और फिर छः इंच पर। इसी रेशियो से मैं पहले तीन इंच, फिर छः इंच, फिर तीन इंच और फिर छः इंच, इसी टाइप से मैं निशान लगाती जाऊंगी। फ्रेंड्स, ये निशान मैंने लगा लिया है और यहाँ तीन इंच पर और इधर छः इंच पर। अब इस पहले वाले निशान को इस साइड के पहले वाले निशान से हम मिला देंगे। इसको मिलाने के लिए हम चाहें तो स्केल की मदद भी ले सकते हैं और अगर इतनी लंबी स्केल नहीं है तो हम इंची टेप को ऐसे रखते हुए और इधर से ऐसे पकड़ते हुए हम जो है निशान आसानी से लगा लेंगे। तो इस टाइप से हम सारे निशानों को मिला देंगे और ये निशान जो है थोड़ा तिरछे टाइप में आता है और फिर इस दूसरे निशान को उस दूसरे वाले निशान से हम मिलाएंगे और इसी टाइप से हम सारे निशान को मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये निशान जो है मैंने सारा लगा दिया है और इसमें कुछ नहीं करना है। जिस तरफ मैंने छः इंच का निशान लगाया था एक तरफ, तो उसके अपोजिट साइड तीन इंच का निशान लगेगा। और अगर आप चाहें तो इस निशान को कम या ज़्यादा भी कर सकती हैं, अपनी इच्छा अनुसार कली की चौड़ाई घटा या बढ़ा सकती हैं। जैसे यहाँ छः इंच का निशान लगा है तो आप पाँच इंच का भी लगा सकती हैं और ऊपर ढाई इंच भी लगा सकती हैं।
और फिर इस निशान को मैंने एक तिरछी लाइन से इस पहले वाले निशान को इस पहले वाले निशान से मिला दिया है। और आप लोग देख सकते हैं कि ये सारे निशान को मैंने मिला दिया है और ये एक तिरछी लाइन की तरह से सब मिल गया है। और अब इस लाइनिंग पर मैं कटिंग कर लूँगी और ये सारी कलियाँ मेरी कटकर अलग हो जाएंगी। और इधर से ये जो साड़ी मेरी ज्वाइंट है इसको भी मैं कट करके अलग कर दूँगी और इस टाइप से भी इधर से भी मैं साड़ी को कट करके अलग कर दूँगी। और फिर मैं इन कलियों को पहले कट कर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये जो मैंने निशान लगाया था इस पर मैंने कटिंग ये कर दी है और ये मेरी सारी कलियां जो हैं कट कर अलग हो गई हैं। और ये साइड में जो साड़ी जुड़ी हुई थी इसको भी मैंने दोनों तरफ से कट करके अलग कर दिया है। और ये जो है one two three four five six seven eight गड्डी कलियां मेरी कट कर निकली हैं और हर गड्डी में चार कलियां हैं, तो यानी बत्तीस कलियां, थर्टी टू कलियां मेरी कट कर आई हैं। और अब जो है इसको हम जोड़ेंगे तो ऊपर की तरफ ये पतली वाली कलियां हम अटैच करेंगे और नीचे की तरफ हमारी चौड़ी कलियां रहेंगी। और मैं इसको अभी आपको लगाकर बता देती हूँ कि इसको कैसे अटैच करना है। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये ऊपर की कलियां मैंने सटा कर रखी हैं, जिससे आपको समझ में आ जाए। ये दो दो कलियां हैं, इतना आगे जुड़ेगा और इतना ही पीछे जुड़ेगा। और ये जो बॉर्डर मैंने कट किया था इसके ऊपर हम इस बॉर्डर के ऊपर सिलाई कर लेंगे या पिक्को कर लेंगे और फिर नीचे अपने गाउन में फ्रिल दे देंगे, तो ये बहुत प्यारा लुक लाएगा। और कमर आप फ्रेंड्स देख सकते हैं कि ये कितनी चौड़ी कमर हमारी आ गई है। जितनी हेल्दी से हेल्दी भी औरत होगी उसके में भी ये लहंगा जो है फिटिंग अच्छा आएगा। और पतली से पतली अगर लड़की होगी उसके नाप का भी ये लहंगा बहुत ही आसानी से बन जाएगा। हमको ध्यान बस इतना देना है कि सिलाई करते समय पहले हम अपनी कमर का मेज़रमेंट ले लें और जितनी भी हमारी कमर है पहले हम उसकी पट्टी कट कर लेंगे और फिर उसकी पट्टी में हम इसको ऊपर की तरफ सिलाई ज़्यादा ज़्यादा पकड़कर सिलते जाएंगे इस टाइप से, तो ये ऊपर का पार्ट हमारा पतला होता जाएगा और नीचे हम पतली सिलाई करेंगे तो नीचे हमारा पूरा घेर आएगा। और हम अपनी कमर के अनुसार इसको एडजस्ट कर लेंगे और कमर की पट्टी में इसको अटैच कर लेंगे, तो ये हमारा लहंगा हमारी कमर के साइज़ का फिट बन जाएगा। और साइड में हम यहाँ पर पट्टी लगा लेंगे जिसमें हम हुक लगाएंगे। तो मैं कमर की बेल्ट भी कटिंग करके आपको बता देती हूँ। फ्रेंड्स, इसमें ऊपर बेल्ट अटैच करने के लिए ये जो बॉर्डर वाला पार्ट है, अगर हम इसकी बेल्ट बनाएं तो ये बहुत प्यारा लुक लाएगा। तो इसके लिए हमको अपनी कमर का मेज़रमेंट लेना होता है। तो कमर का मेज़रमेंट हम इस टाइप से भी ले सकते हैं कि ऐसे हम नाप लेंगे। अगर हमारे पास इंची टेप नहीं है तो ऐसे इस टाइप से थोड़ा सा इसको बढ़ाते हुए, एकदम फिटिंग कमर का नाप नहीं लेते हैं, थोड़ा सा बढ़ाएंगे ताकि जब हम बटन बंद करें तो ये हमारे वेस्ट पर ऐसे बहुत अच्छे से ऐसे फिटिंग आ जाए। तो लगभग इतना लूज़ रखते हुए हम यहाँ से कपड़े को कट कर लेंगे और इतना जो है हमारा ये ऊपर वाला पार्ट बन जाएगा। तो इसको हम लगभग पाँच या छः इंच चौड़ाई इसको रखते हैं और इसको अपनी कमर के नाप के अनुसार कट कर लेंगे। और पहले हम ये सारी कलियां अटैच कर देंगे, फिर जिस टाइप से हम पेटीकोट में ऊपर की पट्टी, कमर की पट्टी अटैच करते हैं, इसको नीचे से सिलकर फिर इसको ऊपर से ऊपर सिलाई चला देते हैं, उसी प्रकार से हम इसमें ये अटैच कर लेंगे। तो अगर हम चाहें तो ये लहंगे का लुक भी आ जाएगा और चोली ऊपर से अलग से इसमें हम पहन सकते हैं। बट मैं इसका गाउन बना रही हूँ तो मेरे को ये कमर की पट्टी अटैच करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फ़िलहाल मैं खाली ये कलियों को अटैच कर लूँगी और ऊपर के बॉडी पार्ट में इन कलियों को फिर अटैच करने के बाद मैं उसमें जोड़ दूँगी, जिससे ये पूरा वन पीस ड्रेस, एक पूरा फुल गाउन बनकर तैयार हो जाएगा। तो मैं आपको लगाकर दिखा देती हूँ कि बनने के बाद इसका लुक कैसा आएगा। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये गाउन जो है मैंने पूरा लगा कर रख दिया है ता, ताकि आप लोगों को काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये जो ऊपर की कलियां हैं ये सोलह कलियां आगे जुड़ेंगी और सोलह कलियां पीछे की तरफ जुड़ेंगी। और हमारा जो कमर का मेज़रमेंट है जितना भी हमारा होगा उतनी ही दूरी में हम इन कलियों को ऊपर पतला पतला पकड़कर, मतलब डिस्टेंस ज़्यादा इसमें दबाकर सिलेंगे ताकि हमारा इतने में ही एडजस्ट हो जाए। और नीचे की तरफ हम थोड़ा चौड़ा चौड़ा ये लगाकर सिल देंगे, जिससे नीचे जो है पूरा चौड़ाई में हमारा घेर आ जाए। और इसी टाइप से हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो जितना भी चौड़ा हमको कमर चाहिए उतनी चौड़ी ये कमर बन सकती है। इसकी सिलाई हम इस टाइप से करेंगे कि जितनी भी चौड़ी कमर हमको चाहिए उतना चौड़ा ये इसको फैला फैला कर इस टाइप से अगर हम सिलेंगे तो ये बहुत चौड़ा भी हो जाएगा। और जितना ज़्यादा इसको ऊपर से हम दबा कर सिलेंगे उतना पतला भी ये बन सकता है घेर। और फिर ये सारा जब अटैच हो जाएगा तो इसमें लाइनिंग अटैच करने के बाद फिर हम इसको ऊपर वाले बॉडी पार्ट में अटैच कर देंगे। और उसके बाद ये थोड़ा सा बॉर्डर कट करके अगर हम चाहें तो इस पर अटैच कर दें तो ये बहुत प्यारा लुक लाएगा। और ऊपर वाला बॉडी पार्ट्स भी मैंने सटा कर रखा है, इसमें भी हम लाइनिंग लगाकर सिलेंगे और फिर पलट कर इसको भी अच्छे से स्टिचिंग करेंगे।
और यहाँ पर स्लीव्स अटैच कर दूँगी मैं और फिर मैं इसकी सिलाई जो है आप लोगों को अपनी अगली वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी gown ki cutting की वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में इस gown की स्टिचिंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।